हेलो स्टूरेंट्स मैं मधुगर मैलापल टेक्निक कॉलेज कोटा से कमर्शल आर्ट से आज हम इस ए लेक्चर में जानते हैं कोपी राइटिंग फॉर न्यूजपेपर यहां हम आपको कुछ न्यूजपेपर के हैडिंग्स दिखा रहे हैं न्यूजपेपर को न्यूजपेपर इसलिए बोला जाता है कि वह पेपर जो न्यूजपेपर आता है उसे हम न्यूजपेपर कहते हैं हम देख रहे हैं कि हर न्यूजपेपर का जो टाइटल है नाम है वह अलग साइज और अलग फॉन में लिखा हुआ है कहीं पर आपको इंग्लिश में नजर आ रहा है तो कहीं पर आपको ये घंदी में नजर आ रहा है चुँकि ये paper यूज लेके आता है इसलिए से newspaper खा जाता है हम देख रहे हैं कि इस paper की कौने में यहाँ पर कहां से ये छप रहा है किस तारीक का किस डेट का है क्या कॉन साइज है इसका लोगो और कॉंटेक नूबर उपर के तब लिखा होता है कई पार न्यूस पेपर में यहाँ पर दो एड बने होते हैं जिने हम एर पैनल कहते हैं अब हम समझते हैं न्यूस पेपर को हर न्यूस पेपर का अपना एक साइज होता है लंपाई न्यूज है वो कॉलम में छपती है इसे हम कॉलम कहते हैं यह 4.5 cm का होता है 5 cm इसमें इधर 5.5 cm इधर स्पेश छोड़ दे जाता है ताकि 2 न्यूज आपस में ओवरलेट ना हो जाए अधितर न्यूज पेपर में 8 कॉलम बने होते हैं 1,2,3,4,5,6,7 और यह 8 तो न्यूज पेपर का जो साइज है एड का जो साइज है वो हमारा कॉलम बाइ सेंटिमेटर में हमारा साइज होता है यह हमारा 4 कॉलम के लाएकर और यह हमारा उसका लंबाई के लाएगी यानि चोड़ाई हम हमेशा कॉलम में ही बात करते हैं यहां जो हम एड देख रहे हैं इसको हम क्वार्टर साइज 1,4 साइज एड बोलेंगे मैं आपको कुछ और दिखाती हूँ यह देखिए यह जो एड है यह हमारा फुल साइज एड के लाएगा फ्रंट पीच पर यह हमारा फुल साइज एड है इस एड का जो कॉस्टिंग ह वह अलग होता है और यह इस पर भी डिपैंड करता है कि न्यूस पेपर किस दिंग आ रहा है यह देखिए हम एक और न्यूस पेपर हम देख रहे हैं जिसमें यह फुल साइज एड दिया हुआ है तो फुल साइज, क्वार्टर साइज और मैं आपको यह आपको यह हाफ साइज एड करता है क्योंकि यह न्यूस पेपर के हाफ में है और यह बैक में है न्यूस पेपर में जो एड है बैक में और फ्रंट में इन दोनों की कोस्टिंग जादा होती है क्योंकि आदमी न्यूस पेपर को या तो ऐसे लेके पड़ता है तो पीछे की साइड के पीछे के पेज भी एड भी दूसरों को दिखते रहते हैं इसलिए फ्रन्ट और बैक की कोश्टिंग जाधा होती है निवस्पेपर के एड में वो ही सारे प्रिंसिपल्स फोलो किये जाते हैं एलीमेंट्स वीडूस किये जाते हैं जो हम प्रिंट मीडिया के लिए करते हैं अब हम एक बार जानते हैं कि print media के लिए क्या-क्या requirement रहती है पहला है कि सारे जो print media है print media के अंदर जो भी आते हैं उनसाब में वो ही copy element यूज किये जाते हैं फिर ये elements जो हैं वो हर मांध्यम के लिए उसका जो objective है वो अलग-अलग होता है आज हम बात कर रहे हैं नियूस पेपर कॉपी के लिए नियूस पेपर की जो कॉपी है उसके अंदर उप्वोकता के ध्यान को आकर्शित करने के लिए बहुत ज्यादा मेनत की जाती है कॉपी जो है वो हमेशा स्ट्रेट फॉर्वर्ड और इंफॉर्मिटिव होनी चाहिए नियूस पेपर की कॉपी इंपॉर्मिटर यानि सीधे ही उप्रुकता से बात करने वाली और सूचना मत कॉपी होनी चाहिए क्योंकि नियूस पेपर नियूस लेके आ रहा है informations देने के लिए आ रहा है तो copy हमेशा informative और straightforward होने चाहिए तीसरा जो इसका point आता है writing in brief copy को हमेशा संग्शित में लिखा हुआ होना चाहिए समझते हैं इन points को और जानते हैं कि news paper के लिए copy कैसे लिखी जाती है और किन बातों का ध्यान हमें रखना चाहिए यह add हम देख रहे हैं चुछ half page add है इस add में हम जाते हैं धीरे धीरे अब add को समझने के लिए यह हम देख रहे हैं कि company का नाम है और उसकी एक headline है headline को support करते वे company ने एक sub headlines दी है यह इस product का नाम है जिसके नीचे उन्होंने product के बारे में बताया है चुकि newspaper add के अंदर illustrations portion बहुत ज़्यादा effective और प्रभावी होता है इसलिए product का photograph newspaper में दिखाया जाता है और बड़े size का होना भी चाहिए यह हम इस product के साथ background को देख रहे हैं जिस paper add के सबसे खासमा ही होती है कि इसके अंदर हम copy detail में दे सकते हैं ताकि उप्रोगता इस add को पढ़कर अच्छे से समझ सके तो इस product से related या जुड़ेवे जो भी पार्स हैं उनके बारे में इस add में हम देख रहे हैं कि बहुत ही अच्छे से pitrization के साथ समझाया हुआ है ये हम newspaper के add में ही दे सकते हैं उसकी copy लिखते समय हमें ये ध्यान रखना है कि हम अपनी body copy को भी interesting बनाएं ताकि उपभोकता उसको दे कि समझ सके उसकी तरफ attract हो सके हम उपभोकता के ध्यान को अकरशित कर सके अब हमने ये body copy तो हमने उसको समझा दी पर और जादा अगर उसे product के बारे में detail चाहिए तो हम ये newspaper के add में ही हम दे सकते हैं newspaper के add में हम अपना contact number कहां से बोल ले सकता है कहां contact कर सकता है ये सारी जानकारी हम newspaper के add में दे सकते हैं और भी हम add के दोरा समझा की कोशिश करते हैं ये देखिए ये half page add है यहां हम देख रहे हैं company का logo यहां उन्होंने headline दी है और headline को जो उन्होंने बताया है कि उस सब के मौके पर घर लिया ये खुशियां उसको उन्होंने इस company के body copy में समझाने की कोशिश की है कि ये जर्मन engineering से बनी हुई है attraction के लिए उन्होंने बताया कि आपका हर दिनी मूरत है और मूरत के लिए ये जो illustration या atmosphere हम कहेंगे वो create किया है company कौन-कौन से product बेच रही है उस company ने अपने सारे product की range को इस ad में display किया है जिसे हम illustrations कहते हैं company ने अपने product के photograph को यानि illustrations को बहुत ही खुशूरती से बताया है product ने company ने अपने quality के बारे में भी बताया है और ये बताया है कि आप 10% cashback कैसे ले सकते हैं कौन-कौन से offer company आपको दे रही है कौन-कौन से discount दे रही है कौन कितने years की warranty दे रही है finance के लिए आपको क्या सुविधा है और आप इसका online payment भी कर सकते हो इसकी ratings के बारे में भी ने बताया है अब टाइम करेंट scenario चल रहा होता है वो हम newspaper के add ने दिखाते हैं जैसे आप ये वाला add के समझेंगे Mumbai Indians का है अभी हमारा IPL में चल रहे हैं तो जो भी अभी current में चल रहा होता है वो अधिकतर add newspaper में देवे होते हैं यहां हम illustrations को देख रहे हैं कि इन्होंने कितना इलस्टेशन को importance दी है यह इसका 1-4 पेपर साइज का add के लाता है उपर हम देख रहे हैं dark color है वहां white colors में अपना headlines दिया है यह उसके features जिसे हम body copy कह सकते हैं यह हमारा illustrations part के लाए का जो हमें customers के ध्यान को अकरशिप करना है जाता जानकरी के लिए आपको जानना है तो आप यहां से इसकी information ले सकते हैं यह नहीं newspaper का जो add है वह हर तरह के work के लिए add बनाया जाता है हर तरह की category के लिए हर तरह के product के लिए add बनता है जिसके अंदर हम logo headlines punchlines body copy यह देखिए full size के add के दौरा मैं आपको समझाने के कोशिश करती हूँ हर newspaper के add का जो भी title होता है वो उसके specific fonts, colors, type styles में लिखा होता है यह change नहीं होता है यह fix होता है और paper का जो size है वो भी fix होता है ताकि हम देखते हमें पता चल जाता है कि यह कौन सा newspaper है यह हम एक full size का add देख रहे हैं जिसमें इनोंने जो product है उसका photograph दिया है और इस product से related जो बात वो कहना चाता है उसको उनोंने यहां पर illustration के द्वारा भी समझाने की कोशिश की है हाथों की सुरक्षा के साथ इनोंने हाथों का illustrations यूज लिया है ज्यादा चले कम गले के साथ इनोंने वैसा illustrations लिया है कपड़ों का रंग नहीं छूटे और तुलनात्मक कीमत यानि हमारा जो matter लिखा हुआ है उसके साथ illustrations को भी यूज किया है यलो कलर्स हमेशा बहुत ज़्यादा catchy होता है attractive होता है अंधरे में भी डिखाई दे जाता है यलो कलर्स के उपए उनोंने black color से fonts लिये हैं इस पेपर के एड में हमें अपने एड को attractive बनाने के लिए हमें fonts का size, font की type, style, font का color scheme का ध्यान रखना होता है और उस arrangement का कि वह हमारा जो एड है वह हमारे विख्राफ को शोना करें यह हम एक और एड दिखाते हैं आपको यह भी half page size का एड है जोकि यह print media add है इसके अंदर जो भी print media के copy के elements है आपका logo है, आपका headline है, आपका illustrations है, आपका body copy है यह सारे elements को बहुत अच्छे से compose किया जाता है, illustrations portion के उपर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता है कैची करने के लिए product के साथ साथ में background कह लिजिए, हमें atmosphere कह लिजिए उसको हम एक create करते हैं, पूरी एक picture के form में ही हम पूरी इस drama या story को समझाने की कोशिश करते हैं तो कि customers इसके अंदर contact number या details जाता जानना चाहता है तो वह सारा का सारा हम इस ad में दिखाने की कोशिश करते हैं ताकि उप्भोकता जोकि newspaper एक विश्वशनी हमाद्यम है तो newspaper के ad में हम उप्भोकता से कुछ भी product के बारे में नहीं चुपाकर उसको हर चीज detail में ही समझाना चाहते हैं ताकि वह हमारे product को विश्वाश करेगा देखिए हमने आपको तीन एक प्रोड़क के ad दिखा हैं पर तीनों का जो presentation है वह आप एक अलग-अलग form में देखेंगे यह इन्होंने highway को बताने की कोशिश की है इन्होंने अपना जो title है वो leader form में दिया है यह इन्होंने company ने अपने product का illustration या photograph किया है यह इस product से related जो भी इसके अंदर parts है इसकी खूबिया है इसके features है उनको इसमें बताया जा रहा है चोकि इस product की body copy और ज़्यादा detail में शब्दों में नहीं हो सकती जितना हम picture के form में किसी copy को body copy को समझा सकते हैं वो उतनी ही ज़्यादा attractive कहलाती है और newspaper के ad में हम देखते हैं कि अधितर product की कीमत contact number हमें जरूर मिलता है यह बात हुई newspaper के ad की इसके ad के अंदर आप हमेशा offer वाले ad भी देखते हैं क्योंकि offer वाले ad जो हो कुछ ही समय के लिए आते हैं जिने हम change भी कर सकते हैं अब मैं newspaper में आपको उस ad के बारे में भी बताना चाती हूं जिसमें illustrations नहीं होता है जिसे हम classified ad कहते हैं यहां देख रहे हैं background में yellow colors लगाया है attraction के लिए उसके उपर black color से लिखा है किस तरह का ad है उसको बताने के लिए red color से दिया है इस ad के अंदर सिर्फ शब्दों का ही प्रियोग किया जाता है illustrations नहीं होता है और जितने शब्द काम में लिए जाते हैं उसी according इसकी costume होती है इस ad को हम classified ad कहते हैं यह classified ad आपको newspaper में ही मिलेंगे यहां जो हमने size बताया था यह classified ad से थोड़ा बड़ा है जहां देख रहे हैं कि कुछ illustrations को भी काम में लिया है body copy जादा नहीं है इनकी केमत इस classified ad से ज्यादा आती है कुछ गौर्डमेंट ad हम देखेंगे जो हमारे black and white colors में छपे होते हैं यह देखिए newspaper ad हम देख रहे हैं जो एक साइज में एक particular जो मैंने आपको चार साइज विदा है उससे नहीं होकर एक strip की form में बनाएं तो आजकल जो हमारे newspaper ad है वो या तो इस तरह से आपको लंबे मिलेंगे या ऐसे भी आपको लंबा ad half page ad मिलेगा यह देखिए फिर अगें half page ad है जिसमें five को important दी है और इसके अंदर आपको product की range को show किया गया है यहां हम फिर एक ad देखिए है क्योंकि newspaper ad जो है वो हर category के लिए ही इसके अंदर छपते हैं यह product को जादा इन्होंने बताया क्योंकि लोग पाक जब खरीदेंगे थो उनको product के बारे में पता होना चाहिए कि कि size का है कैसा है दिखता है उसके उपर क्या logo या monogram बना होता है उस company का नाम और illustrations उसको बताना ज़रूरी होता है क्योंकि यह जो add होते हैं यह information add होते हैं यह हम फिर एक add समझा रहे हैं आपको जो किसी shop का है जो electronics product बीचता है और जो product बीचता है उसने उसकी complete range को बहुत अच्छी से display किया हुआ है तो news paper add के अंदर हम जब भी copy design करेंगे तो illustrations को बहुत ज्यादा importance देंगे body copy भी हमारी उतनी ही important होनी चाहिए यह body copy को दिखो important बनाने के लिए attractive बनाने के लिए catchy बनाने के लिए अलग-अलग colors का उसमें शामिल किया है then फिर एक अगें हम add देख रहे हैं पर इसका presentation आपको बिलकुल एक अलग तरह से दिखता है इसके features को photograph के form में दिखाया है body copy को जितना हम picturization के माध्यम से दिखाएंगे उतनी ही वो ज्यादा attractive होगी customers को समझ में आएगी catchy हो जाएगी और sunshift हो जाएगी जो एक newspaper की copy को ध्यान रखने के लिए है कि copy हमेशा sunshift होनी चाहिए catchy होनी चाहिए informative होनी चाहिए तो यह आज हमने जाना कि newspaper की copy कैसे लिखी जाती है और उसको लिखते समय हमें किन किन चीजों का ख्यान रखना आवशक है जाएगी thank you